हापुर में वकीलों पर पुलिस द्वारा हुए लाठी चार्श के विरोध में हरदोई के वकीलों ने अदालती काम का बहिशकार किया और बार असोसियेशन अध्यक्ष के नेतरत में मुख्य सचिव वर डी जी पी का पुतला जला कर विरोध प्रदर्शन किया है हरदोई बार असोसियेशन अध्यक्ष ने हापुर के डी एम एसपी वर सीयो को हटाये जाने की मांग के साथ दोशी पुलिस कर्मियों पर फाई आर और गिरफतारी साथी घायल अधिवक्ताओं को मुआफ़े की मांग के साथ अधिवक्ता प्रोटेक्शन एक्ट लागू करने की मांग की है हरदोई में बार असोसियेशन के अध्यक्ष उदेवीर सिंग भदौरिया के नेतर्त में प्रदर्शन कर रहे वकीलों की मांग है कि हापुर के डी एम एसपी और सीयो का ततकाल तबादला किया जाए साथ ही घाल अधिवक्ताओं को मुआफ़ा दिया जाए और दोशी पुलिस अधिकारियों और पुलिस कर्मियों के खिलाब एफ आई यार दर्श कराई जाए वकीलों के हरतार के कारण कोल्टों में केस की सुनवाई नहीं हो सकी वही हर दोई बार अधिक्ष ने हापुड के डीम, एस पी वाज सीयो को हटाए चाने की मांग के साथ ही दोशी पुलिस कर्मियों पर एफ आई यार गिरफतारी और घाल अधिवक्ताओं को मुआफ़े की मांग के साथ अधिवक्ता प्रोटेक्शन एक्ट लागू करने की मांग की है एस पी ओफिस के गेट पर डी जी पी वाक अलेक्टरेट के मुखे सचिव का पुतला जलाया गया वहस मौके पर बार एसोसियेशन हरदोई के अध्यक्ष उदैवीर सिंग भदौरिया, महामंत्री आदर्श पांडे, एडवोकेट विजट मोहन बाजपेई, एडवोकेट प्रीती दिवेदी, एडवोकेट समता शर्मा, एडवोकेट अयूब खान, एडवोकेट आरिफ अ अनसारी समेच अधिवक्ता गड़ मौजूद रहे सचिब और पुलिस महानिदेशक का पुतला हम लोगों ने पूका है, और बिरोध ऐसे और बढ़ता जाएगा, अगर हम लोगों की मांगे नहीं पूरी होती है, जब तक एडवोकेट पोटेक्शन एक नहीं लागू होता है, और जिन पुलिस कर्भियों ने बरवरता पूर मार पीट की है हापुड में, उनको जब तक सस्टेंड नहीं किया जाता है, तब तक हम लोग घरताल अनवरत जारी होती है। आज हम लोगों ने महानिदेशक और सचिप जी का पूपता होता है, और उसमें हापुड में जो बरवरता है, हमारी अजरक्ता भाईयों और बैनों पर लाठी चार जुआ है, उसका हम घोर ब्रोध करते हैं, और हम सभी अदव्यक्तागर बहुत आक्रोशित हैं, और और जारी रहेगा, जब तक अदुवक्ता और अज ब्रोध क्रोटेशन एक लागु नहीं होता. आज हर्ताल का कौन सददीन हैं और आज आज आप लोग ने किसका पूतलपु का है? अदिबक्ता गणकी मांग है कि पूलिस प्रशासन हापुड जिनों ने अदिबक्ताओं के साथ बरबर तरीके से लाटी चार्ज किया और उनका सयोग किया उनका ततकाल इस्ताना अंतरण किया जाये और जो दोसी पुलिस कर्मी हैं उनके खिलाब मुकदमा दर्ज किया जाए और हापुड के बाद में जहां भी सांत्पूर्ण तरीके से हमारे अधिबक्ता भायों द्वारा प्रदर्शन किया गया अपना ग्यापन दिया गया उसमें भी पुलिस बल्द के द्वारा बार काउंसिल के निर्देशा नुसार तब तक इस्ट्राइक पर रहेंगे जब तक उत्तर प्रदेश सासन के प्रमुक्ष सचीव और उत्तर प्रदेश सरकार के महान निदेशक उत्तर प्रदेश पुलिस को पुलिस द्वारा हापुड के प्रशासन और पुलिस प्रशास झाल झाल